प्यारे बच्चो नमस्कार कैसे हो आप लोग? आशा है सब स्वस्थ होगे बच्चो आप सब को शरारत करना अच्छा लगता है? दूसरों को तंग करना अच्छा लगता है क्या? और अगर कोई आप से शरारत करे आपको तंग करे तब कैसा लगता है? जरा याद कीजिए क्या-क्या शरारते करते हैं आप? कभी मा को परिशान करते होंगे? मा ने सफाई की और आपने गंद पहला दिया जरूर करते होगे? कई बार मित्रों को भी जैसे किसी ने गुबारा फुलाया और आपने उसे फोड दिया करते हो ऐसे न? तो बच्चो आज हम जो कहानी पढ़ने वाले हैं उसमें भी कोई शरार्ती है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि वे शरार्ती कौन है? वह है आसमान जो एक बूड़ी अम्मा से शरार्ते करता है तो आएए पढ़ते हैं आपकी पाठे पुस्तक रिमजिम भागतीन का तीसरा पाठ चान्द वाली अम्मा तो ध्यान पूर्वक सुनिये और देखिये कि आसमान क्या-क्या शरार्ते करता है बहुत समय पहले की बात है एक बूड़ी अम्मा थी बिलकुल अकेली उसका अपना कोई न था घर का कामकाज उसे खुद ही करना पड़ता था सुबे उठकर कुए से पानी लाना खाना बनाना आदि उसके साथ एक परेशानी थी वे रोज सुबे उठकर जब घर में जाडू लगाती तब तक तो सब ठीक रहता पर जैसे ही वे आंगन में जाती और जाडू लगाने के लिए जुकती तभी आसमान आकर उसकी कमर से टकराता अम्मा उसे घूर कर देखती तो वे थोड़ा हट जाता फिर वे जैसे ही दुबारा जुकती आसमान फिर अपनी हरकत दोराता एक दिन, दो दिन, तीन दिन लगातार यही करम चलता रहा अम्मा जाडू लगाए और आसमान उसे तंग करे एक दिन कुए पर पानी भरने को लेकर अम्मा का किसी और से जगड़ा हो गया अम्मा जरा गुसे में थी वे जाडू उठा कर आंगन में गई और जैसे ही जुकी आसमान ने अपनी आदत के अनुसार उसे फिर छेड़ा अम्मा ने आव देखा ना ताव और कस कर एक जाडू आसमान को दे मारी आसमान जट हट गया पर वे भी अपनी आदत से मजबूर था दूसरी बार फिर अम्मा के जुकते ही तक्कर मारने लगा अम्मा ने फिर पूरी ताकत से उस पर वार किया आसमान को शरारत सुची इस बार उसने ज़ाडू पकड़ ली उधर अम्मा भी ज़ाडू पकड़े थी रस्सा कशी शुरू हो गई जाडू का उपर वाला हिस्सा आसमान पकड़े हुए था तो नीचे वाला अम्मा तोनों छोड़ने को तयार नहीं थे अम्मा चिल्लाई छोड मेरा जाडू मेरे पास एक यही जाडू है तब भी आसमान ने नहीं छोड़ा बुड़ी अम्मा कब तक रसा कशी करती थक गई आसमान ने जाडू खींचना नहीं छोड़ा अब वे जाडू के साथ उपर उठने लगा उसके साथ साथ जाडू पकड़े हुए अम्मा भी उपर जाने लगी वे चिलाई मुझे नीचे छोड़ दे आसमान ने कहा अम्मा अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा ले चलूँगा उपर वहीं जाडू लगाना अम्मा अब जाडू नहीं छोड़ सकती थी क्योंकि वे बहुत उपर पहुँच चुकी थी तभी उसे वहाँ चांद दिख गया छट अम्मा ने पैर बढ़ाया और चांद पर चड़ गई पर जाडू नहीं छोड़ी आसमान को फिर शरारत सूजी उसने सोचा अम्मा तो चांद पर चड़ गई है यदि चांद उसकी मदद करेगा तो मैं हार जाओंगा इसे यहीं रहने दूँ ऐसा सोच कर उसने जाडू छोड़ दिया अम्मा जाडू सहित चांद पर रह गई वे इतनी ठक गई थी कि जाडू पकड़े पकड़े ही चांद पर बैठ गई आसमान उपर चला गया उस दिन से आज तक बूड़ी अम्मा जाडू पकड़े चांद पर बैठी है तो बच्चो कैसी लगी कहानी? मज़ेदार थी ना? पहुत अच्छा आप भी ऐसे हिश्रारते करते हैं ना? अवश्य करते होंगे अच्छा चलो देखते हैं आपको कहानी में कितना कुछ समझ आया अच्छा बताईए कि बूड़ी अम्मा को चांद पर कौन लेकर गया था? तारे, आस्मान, हवा या इन में से कोई नहीं सही उत्तर चुनकर बताईए उत्तर क्या है बच्चो? आस्मान बिल्कुल सही अच्छा अब यह बताईए अम्मा के साथ घर में और कौन-कौन रहता था? विकल्प सुनिये बेटा-बेटी, पती, अकेली या पूरा परिवार? उत्तर क्या है बच्चो? अकेली, हाँ, अम्मा अकेली रहती थी अच्छा जरा यह प्रश्ण तो देखो चांद वाली अम्मा के पास कितने जाडू थे? दो, चार, एक या तीन क्या उत्तर है? बिल्कुल सही, एक जाडू था, केवल अच्छा बच्चो, अम्मा को आस्मान जब उपर खींच कर ले गया, तो वे कहां बैठ गई? बताईए कहां बैठी थी? चांद पर, किसी ग्रह पर, सूरज पर, या इन में से कोई नहीं क्या है उत्तर? चांद पर, ठीक है अच्छा बताओ, जब बूडी अम्मा आस्मान में जा रही थी, तो उसने आस्मान को मनाने की कोशिश कैसे की? चिला कर, घबरा कर, गुसा करके, या इन सब तरीकों से? उत्तर क्या है? इन सब तरीकों से, बिलकुल सही क्योंकि जब अम्मा ने नीचे से जाडू पकड़ी थी, और उपर से आस्मान ने पकड़ी थी, तो बेचारी चिलाई भी, घबराई भी, और कुसा भी किया, है ना? अब मैं आपके सामने कुछ शब्द रख रही हूँ, आईए मिलकर इन्हे समझने और वाक्यों में प्रियोग करने की कोशिश करते हैं पहला शब्द है रसा कशी, क्या होता है? बच्चो रसा कशी एक खेल होता है, जिसमें दो तरफ से लोग रसी को खीचते हैं आपने कभी देखा है ये खेल? स्कूल वापस जाओगे ना, तो जरूर खेलना, बहुत बड़िया खेल होता है अच्छा, वाक्य बनाईए रसा कशी का रसा कशी के खेल में मेरी कक्षा ने दूसरी कक्षा को हरा दिया बहुत मज़ेदार खेल है अगला शब्द देखिए आसमान यह तो बहुत आसान है, यह तो आप बना सकते हो बनाईए वाक्य आसमान में काले बादल चाय है हाँ जी, कुछ और भी आप बना सकते हो कई वाक्य बनाईए अगला देखिए चिलाना जब मेरे भाई ने मुझे पीटा तो मैं चिलाने लगा आपके साथ भी तो जरूर ऐसा कभी होता होगा अगला शब्द देखिए काम काज वाक्य क्या होगा बच्चो मा सारा दिन घर के काम काज में लगी रहती है रेखते हो आप भी ना मा को ऐसे काम करते हुए हाँ अगला शब्द है बच्चो आदत से मजबूर बनाईए वाक्य क्या हो सकता है इसका वाक्य वह शरारत करना छोड़ नहीं सकता आदत से मजबूर है क्या मतलब हुआ कि उसे आदत है आदत पड़ी हुई है इसलिए वह ये काम बंद नहीं कर सकता अगला शब्द ही शरारत है बनाईए वाक्य मेरा भाई बहुत शरारत करता है तो मा उसकी पिटाई कर देती है बिलकुल सही मदद मदद का वाक्य बनाओ बच्चो अपने मित्र की मदद से मैं यह काम कर पाया मदद करना अच्छी बात होती है ठीक है ना? अच्छा, चलो आएए अब रिक्त स्थान भरने का प्रश्न करते हैं आपको दो में से चुन कर सही शब्द रिक्त स्थान में भरना है पहला वाक्य देखिए अम्मा उसे फिर रिक्त स्थान है देखती तो आस्मान थोड़ा हट जाता रिक्त स्थान में आप क्या भरोगे? घूर कर या गुस्से से बताईए क्या है उत्तर? घूर कर बिल्कुल सही अगला रिक्त स्थान है आस्मान को रिक्त स्थान सूजी, तरकीब या शरारत उत्तर क्या है बच्चो शरारत सही तीसरा वाक्य देखिए एक दिन फिर रिक्तस्थान पर पानी भरने को लेकर अम्मा का किसी और से जगडा हो गया रिक्तस्थान में आपको इन दो में से कोई शब्द भरना है कुए पर या ज़रने पर क्या उत्तर है बच्चो? कहां गई थी अम्मा? कुए पर सही उत्तर बच्चो अगले अभ्यास में अब हम कुछ नया करने की कोशिश करेंगे अब हम मिलकर कुछ नये वाक्य बनाएंगे कहानी में जो जो पात्र थे उन पर कुछ वाक्य बनाएंगे पात्र मतलब जिनके बारे में यह कहानी है जैसे आस्मान कैसा था आस्मान? शरार्ती, जिद्दी, उंचा, बड़ा है ना? आप इन शब्दों का प्रियोग करके वाक्य बनाएंगे तो आईए शुरू करें आस्मान बहुत ही शरार्ती था इतना जिद्दी की मानता ही नहीं था वैसे तो वै बहुत बड़ा था पर बच्चों की तरह शरार्ती था बहुत उंचा और फैला हुआ भी था तो देखा आपने हम पाट के आधार पर आस्मान के बारे में कितना कुछ लिख पाए अब अगला कार्य आप स्वयम करेंगे दूसरा पात्र है अम्मा कैसी थी अम्मा? बूढ़ी, कमजोर, अकेली और लडाकू लडाकू थी ना लडाई की थी उसने कुए पर में कुछ वाक्य लिखिए मुझे आशा है आप यह कार्य अवश्य कर पाओगे बच्चो यह अभ्यास कार्य तो हमारा यहां पर समाप्त हो गया बूढ़ी अम्मा चांद पर रह गई थी ना चांद वाली अम्मा के बाद अब हम सूरच और चांद के बारे में एक रोचक कहानी पढ़ने जा रहे हैं आशा है आपको यह कहानी अच्छी लगेगी यह कहानी भी आपकी पाठे पुस्तक में ही दी गई है तो आईए कहानी शुरू करते हैं बच्चों कहानी का नाम है सूरच और चांद उपर क्यों गए बच्चों बहुत समय पहले सूरच और चांद जमीन पर रहते थे पानी उनका अच्छा दोस्त था और वे अकसर उससे मिलने आते थे लेकिन पानी कभी उनके घर नहीं जाता था एक दिन सूरच ने पानी से पूछा तुम कभी हमसे मिलने क्यों नहीं आते पानी बोला मेरे बहुत सारे दोस्त हैं यदि मैं तुम्हारे घर आऊँ तो वे भी मेरे साथ आएंगे उन सब के लिए तुम्हारे घर में जगा नहीं होगी सूरच ने कहा मैं एक बहुत बड़ा नया घर बनाऊंगा सूरच ने सच मुच एक नया घर बनाया जो बहुत बड़ा था उसने पानी को इस नय घर में बुलाया पानी तरह तरह की मचलियों और उनके साथ रहने वाले दूसरे जानवरों के साथ सूरच के घर पहुचा पानी ने बाहर खड़े होकर पूछा मैं अपने दोस्तों के साथ अंदर आ जाओं? सूरच ने कहा हाँ हाँ आ जाओ पानी अंदर आया और कुछ ही देर में सूरच के घर में घुटनों तक पानी भर गया देखते ही देखते पानी सिर तक पहुँच गया मचलियां और पानी के तमाम जानवर सूरच के घर में इधर उधर घूमने लगे अंत में पानी इतना उंचा हो गया कि सूरज और चांद को छट पर जाकर बैठना पड़ा लेकिन थोड़ी ही देर में पानी छट पर आ पहुँचा अब सूरज और चांद क्या करते? कहां बैठते? वे भाग कर आसमान पर पहुँचे आसमान उन्हें इतना पसंद आया कि वे वहीं पर रहने लग गए कैसी थी कहानी बच्चो? अच्छी लगी कहानी? अच्छा बच्चो अब आप इन चित्रों को देखो यह चित्र भी आपकी किताब में दिये गए हैं ध्यान से देखो इन चित्रों को आप कुछ मनुश्यों को देख सकते हो इन चित्रों में यह पहला पेज है और यह दूसरा पेज है आपने करना क्या है बच्चो? इन चित्रों को देख कर एक कहानी बनानी है आप देख रहे हो इसमें अलग-अलग लोग-अलग काम कर रहे हैं एक बात ध्यान दी आपने इन सब आकृतियों में कुछ मिलता जुलता है सब आकृतियां एक दूसरे जैसी है क्या मिलता है इन में? ध्यान से देखो जरा हाँ, इनका आकार मिलता है सब के शरीर त्रिकोन आकार के हैं त्रिकोन समझते हो? तीन कोनों वाला अच्छे लग रहे हैं आपको यह चित्र तो यह कार्य आपने स्वयम करना है आपको इस पर एक कहानी बनानी है तो बच्चों आपको मैं एक बात और बता दूं कि यह जो चित्र आप देख रहे हो यह चित्र महाराष्ट की वरली शैली में है इस शैली में इस तरीके से चित्र बनाते हैं और पहुत सुन्दर चित्र बनाते हैं और उनकी यकला आज कल पूरे विश्व में फैल चुकी है और पूरे विश्व के लोग इसे बहुत पसंद करते हैं तो आज हमने एक कहानी पढ़ी जिसका नाम था चांद वाली अम्मा इस कहानी का नाम चांद वाली अम्मा क्यों है बता सकते हो हाँ हाँ बताओ क्योंकि वे अम्मा चांद पर ही रह गई थी हाँ और क्या पढ़ा हमने कि कभी कभी आसमान जैसे बड़े भी शरार्ते करने लगते हैं तो बच्चों क्या दूसरों को तंग करना अच्छी बात है या बुरी थोड़ी बहुत शरारत तो ठीक है पर किसी को ज्यादा तंग करें तो वे परिशान हो सकता है अब आपके करने के लिए मैंने कुछ काम बताया था क्या था वह याद है आपको आपने अपनी पुस्तक में दिये गए वरली शैली के चित्रों को देख कर एक कहानी बनानी है आशा है आप यह काम जल्दी से कर लेंगे तो अब आज का पाठ यहीं समाप्त होता है खुश रहिए, स्वस्त रहिए और खूब अच्छे से पढ़ाई करिए नमस्कार बच्चो झाल